हेलो एवरीवन दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि इसराइल और हमास में बहुत बड़ा युद्ध छिड़ा हुआ है आपस में। और डेफिनेटली जब जियोपॉलिटिकल कोई भी टेंशन्स इस तरह की क्रिएट होती है आ, कभी भी ग्राउंड पे तो डेफिनेटली वो आ, बहुत सारे देश की इकोनॉमीज़ को इम्पैक्ट करती है। <clears throat> इसमें कोई डाउट नहीं है। हालांकि बहुत सारी स्टेटमेंट सुनने को मिल रही है कि इंडिया की इकोनॉमी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है एंड यहाँ पर कुछ इतना इम्पैक्ट देखने को नहीं मिलेगा काइंड ऑफ। लेकिन एक बात कहना चाहूँगा, नो डाउट इसमें कोई डाउट नहीं है कि हमारे देश की इकोनॉमी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और पहले एक टाइम हुआ करता था जब यूएस या नेस्डेक, यूएस के जो इंडेक्सेस हैं डाउ जोन्स और नेस्डेक, जब भी कभी लोग उठ के सुबह मॉर्निंग में देखा करते थे कि डाउ जोन्स कितना डाउन है या नेस्डेक में क्या मोमेंटम हो रहा है, तो उस टाइम पे लोग उसको देख के ट्रेड किया करते थे। लेकिन अब जो आ, मैं बात कहूँगा, जब से बीजेपी सेंटर गवर्नमेंट में आई है तो करीबन बारह साल से ज़्यादा हो गए हैं, तो तब से ही बाज़ार में आ, एक अलग ही मोमेंटम चल पड़ा और हमारा मार्केट जो है आ, एक इमर्जिंग मार्केट बन चुका है आज की डेट में, और इतना ज़्यादा इम्पैक्ट अब देखने को नहीं मिलता। हमारी मार्केट में जो डिमांड है वो बेसिकली इतनी इन्फ्लुएंस नहीं होती है दूसरे देशों की मार्केट के साथ। बट बेसिकली सिविल वॉर जो है वो uh, एक इससे हटके सिचुएशन है। बेसिकली एक अलग uh, एक मेजर लेवल पे टेंशन्स होती हैं, कंसर्न्स होते हैं, जो कि uh, कोई भी देश उसको नज़रअंदाज नहीं कर सकता। रीज़न बीइंग क्योंकि हर देश का एक जो है रिलेशनशिप रहता है दूसरे देश के साथ, राइट। कुछ ना कुछ हम दूसरे देशों से आदान प्रदान करते रहते हैं। I mean import और एक्सपोर्ट्स जो है वो रिलेशनशिप जो है बिल्डिंग में काम आती हैं ये चीज़ें, और डेफिनेटली कहीं ना कहीं देश की इकोनॉमी को भी ये चीज़ें बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती हैं, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। So the same point if I talk about the Israel और हमास वार, कि इंडिया जो है we are not dependent on other countries as of now. There are few many things जहाँ पे कि हमें हमें डिपेंडेंट रहना पड़ता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं ऑयल की बात करूँ, crudeoil की बात करूँ, so might be I have to say that I have to share about it कि हमारी कंट्री जो है वो ऑयल डिपेंडेंसी कंट्री है, इसमें कोई डाउट नहीं है, राइट। क्योंकि हमारी कंट्री में जो ऑयल कंजप्शन है, सो uh, और ऑयल अगर मैं प्रोडक्शन की बात करूं तो प्रोडक्शन केवल पाँच परसेंट है। नाइन्टी फाइव परसेंट जो हमारा ऑयल का जो कंजप्शन है वो हम बाहर दूसरे देशों से ही इंपोर्ट करके उसको कवर अप करते हैं। So the point is now apart of crudeoil, market में भी uh, पिछले चार पाँच दिनों से जो है एक डिफरेंट सा मोमेंटम uh, चल रहा है बाज़ार में और बहुत सारी स्टेटमेंट सुनने को मिल रही है कि uh, नहीं हमारे स्टॉक मार्केट को कुछ इम्पैक्ट नहीं हो सकता या कमोडिटीज़ मार्केट को कोई इम्पैक्ट नहीं हो सकता। So I I just want to brief some some points, key areas points on this civil war जो कि अभी uh, दूसरे देश में चल रहा है। सो द पॉइंट इज़, सबसे पहले बताना चाहूँगा कि जिस दिन ये वॉर स्टार्ट हुआ तो हमारा वीकेंड हो चुका था और जब रात को ये खबर आई है तो उसके बाद जो है मंडे को मार्केट में इम्पैक्ट जो देखने को मिला, अगर आप यहाँ पे देखें तो ये नौ अक्टूबर का जो कैंडल हम देख रहे हैं यहाँ पे, तो मार्केट जो है काफ़ी गैप डाउन यहाँ पे खुला था। सो एक इम्पैक्ट यहाँ पे देखने को मिला था। उन्नीस छः सौ बावन जो है nifty क्लोज हुआ था और यहाँ पे उन्नीस पाँच सौ चालीस पे nifty जो है ओपन हुआ था। तो करीबन 120 पॉइंट nifty खुली और उसके बाद 100 पॉइंट और नीचे बाजार फिसल गया था। सो <clears throat> नाउ मार्केट ने डे क्लोज के डे लो के आसपास ही क्लोजिंग दिया और उसके बाद मार्केट जो है कंटिन्यूसली दो दिन से गैप अप ओपनिंग के साथ ओपनिंग हो रही है। सो द पॉइंट इज़ कि first of all I want to specify here कि यहाँ पे अगर मैं ब्रॉडली पिक्चर देखूँ हमारा इंडियन स्टॉक मार्केट का, तो इंडेक्स वाइज हो सकता है कि वो इतना इम्पैक्ट नहीं दे रहा है, राइट। बट पर्टिकुलरली अगर मैं स्टॉक वाइज बात करूँ तो स्टॉक में कुछ स्टॉक्स पर्टिकुलरली ऐसे हैं जहाँ पे इम्पैक्ट ज़्यादा देखने को मिला है। द रीज़न बीइंग कि उन कंपनीज का पर्टिकुलरली वहाँ पे कुछ ना कुछ होल्ड था, राइट, इसराइल में होल्ड है even I would say. So this is the main highly concern that अगर आपके पोर्टफोलियो में कुछ इस तरह की कंपनीज के स्टॉक्स हैं तो आपको कंसर्निंग होना बनता है वहाँ पे, और आपको पूरी पैनी नज़र यानी कि माइक्रो मॉनिटरिंग उसका करना पड़ेगा कि आपको उसको शफल करना है, स्विच करना है, या आप कैसे उसमें या बने रहेंगे, किस तरीके से आपको इसमें यहाँ पे डिसीजन लेना चाहिए। This is most important thing, क्योंकि आफ्टर ऑल तो कंपनी का जो एसेट लॉस है वो भी होता है और लाइबिलिटीज लॉस वो भी होता है मार्केट में, राइट। सो और ऐसे सिनेरियो में तो कोई कुछ कर भी नहीं सकता है जब तक आ, मतलब इस तरह का कोई इंडिकेशन सामने नहीं आता कि आ, जो है आ, कि सब कुछ आ, फिक्सअप हो चुका है या काइंड ऑफ सब कुछ कंट्रोल में आ चुका है, तो तब तक तो कहना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। अब मैं अगर आपको बात करूं कि अभी क्या पिक्चर सामने आ रही हैं, तो इतनी भयानक तस्वीरें सामने आ रही हैं एज ऑफ नाउ। अगर आप देखें तो ये एक दिन पहले की तस्वीर है और ये तेईस घंटे की पहले तस्वीर है, ये अट्ठारह घंटे की पहले की तस्वीर है। तो अगर आप गूगल पे जाके सिंपली अगर आप माहौल देखेंगे कि क्या माहौल है वहाँ पे, तो बहुत ही ज़्यादा बड़ी टेंशन्स का माहौल है। आ, मतलब एक्सप्लेन करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। वहाँ के हालात जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल हैं और I would say कि आ, बहुत ही ज़्यादा बदतर हालात हो चुके हैं। जिस तरीके से हमने यूक्रेन में क्राइसिस देखे थे आ, रूस अटैक के बाद, तो उसी तरह उसी तरह से कुछ यहाँ पे भी बहुत सारी खबरें सुनने को मिल रही है। आ, आ, तो बड़ी अजीब अजीब सी, even I would say even I am not able to situation to share with you. So the point is कि first of all I pray to God कि ये सब चीज़ें रुक जाए तो बहुत ही अच्छा है, बिकॉज uh, मतलब ये युद्ध जो है बेसिकली वो हमें सर्वनाश की तरफ ले चलता है, uh, इससे ज़्यादा उसमें कुछ भी नहीं मिलता है। उसमें दोनों ही पार्टीज़ का नुकसान होता है, इसमें कोई भी आई वुड से कि जीत या हार वाला कंसर्न ही नहीं होता है, नुकसान दोनों तरफ ही बराबर का होता है, इकोनॉमिकली भी और कैजुअलिटीज़ भी, ह्यूमन कैजुअलिटीज़ भी बहुत होती है। सो द पॉइंट इज़ कि एज ऑफ नाउ अगर मैं बात करूं हमारी इंडियन मार्केट पे क्या इम्पैक्ट रहेगा ओवरऑल इसका एज ऑफ नाउ, तो उसके बारे में मैं थोड़ा डिस्कस करना चाहूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत सारी कन्फ्यूजन्स हैं। कन्फ्यूजन्स ये हैं कि लोग कह रहे हैं कि यार आ, इंडिया जो है वो इसराइल से ऑयल जो है इंपोर्ट करता है। So I want to specify here, I want to share with you कि इस तरह का आ, जो कंसर्न है बेसिकली आज की डेट में अगर मैं बात करूं इसराइल की, तो इसराइल जितना प्रोडक्शन करता है तो उससे ज़्यादा तो उसका कंजप्शन है बेसिकली, राइट। तो इसराइल खुद ही जो है ऑयल इंपोर्ट्स करता है दूसरी कंट्रीज़ के कंट्रीज से। अगर आ, मैं बात करूं ऑयल प्रोडक्शन के बारे में, तो इसराइल में ऑलिव ऑयल की प्रोडक्शन बहुत अच्छी है, राइट। और इसराइल जो है वो एक्सपोर्टिंग कंट्री है, लेकिन किस टर्म्स में, जेम्स और ज्वेलरीज में वो एक्सपोर्ट कंट्री है बेसिकली, हीरे और जवाहरात में और या फिर कीमती पत्थरों में। और उसके अलावा कुछ उपकरण जैसे कि फार्मा उपकरण की अगर हम बात कर लें, राइट, तो इस तरह से जो है इन्हीं प्रोडक्ट्स में वो एक्सपोर्ट्स कर पाता है। इससे बड़ा अगर हम बात करें तो बाकी की जो चीज़ें हैं जो इज़राइल की खुद की जो कंजप्शन में काम आती हैं वो चीज़ें वो बाहर से ही जो है दूसरी कंट्री से इंपोर्ट करता है। So the point is Israel Israel के साथ लगते हुए जो अरब कंट्रीज़ हैं जितनी भी, वो ऑयल प्रोड्यूसर हैं, जिसमें कि सऊदी अरबिया की अगर मैं बात करूँ तो वो वर्ल्ड में नंबर वन पे हैं ऑयल प्रोडक्शन में। सो, इसराइल में अगर हम बात करें डाटा के हिसाब से तो इसराइल जो है एटी सेवन्थ कंट्री है, ग्लोबल रैंक आता है, जहाँ पर कि एक करोड़ उनतालीस लाख तिरपन हज़ार बैरल जो है वो उनके पास रिजर्व है ऑयल प्रोडक्शन का। अब ऑयल प्रोडक्शन कितनी है पर डे की? पाँच हज़ार नौ सौ सत्तर barrel only, right. So ninety fifth rank है इसका ऑयल प्रोडक्शन में, ninety fifth rank. So the point is, तो ये भारत के कहीं आसपास ही आता है, मतलब ऐसा नहीं है कि ये ये भी एक बहुत बड़ी ऑयल प्रोड्यूसर कंपनी ऐसा कुछ कंट्री है, ऐसा कुछ नहीं है। और अगर ऑयल कंजप्शन की बात करें तो ऑयल कंजप्शन देखिए आप, दो लाख छत्तीस हज़ार दो सौ उनचास बैरल पर डे उस देश का कंजप्शन है, जबकि प्रोडक्शन कितना हो रहा है पाँच हज़ार नौ सौ सत्तर। So it's all about two percent only, right. So now the point is fifty one first rank है in the world oil consumption में भी लीजिए। सो, और डेली का मतलब इनको जो कमी पड़ता है, डेली डेफिशिट दो लाख तीस हज़ार दो सौ बहत्तर बैरल पर डे का इनको चाहिए है। और सो, यही रीज़न है कि इसराइल जो है वो दूसरी कंट्रीज से इंपोर्ट ज़्यादा करता है, राइट। तो नेट इंपोर्ट इनका कितना है, दो लाख सतारह हज़ार छः सौ सत्तावन barrel per day. So this is the big figure I would say. उसके अलावा मैं आपको एक और सच्चाई दिखाता हूँ, यू विल रियली सरप्राइज कि वाकई यहाँ पे जो अभी रिसेंटली crudeoil में मोमेंटम देखने को मिला, आई शो यू, ये crudeoil का चार्ट है। अगर आप देखें तो जिस दिन वॉर स्टार्ट हुआ और नेक्स्ट डे पे जब मार्केट खुला तो मार्केट 300 पॉइंट ऊपर खुला था crudeoil का। ये देखिए, ये ग्रीन कैंडल 300 पॉइंट ऊपर, 6880 के पास जो है मार्केट ने क्लोजिंग दिया था और उसके बाद सेवन सेवेंटी वन हंड्रेड से ऊपर जो है crudeoil की ओपनिंग हुई थी, सेवेंटी टू हंड्रेड के आसपास इवन। सो 300 पॉइंट ऊपर खुला था crudeoil उस टाइम पे। सो द पॉइंट इज कि वापस से अभी मार्केट ने वो जो गैप 300 पॉइंट का गैप था उसको अभी दो दिन में नेक्स्ट कवर अप कर लिया है। कल कुछ गिरा, बाकी का मार्केट आज, आज काफ़ी अच्छा गिर चुका है market already. So point is, अगर आप ध्यान से देखें यस, सो पॉइंट इज़, अगर आप ध्यान से देखें तो मार्केट जो है वो उस गैप को फिल कर रहा है। तो इट मीन्स ऑयल प्रोडक्शंस का अभी इसराइल के, अ, इसराइल का जो, इसराइल में जो वॉर छिड़ा हुआ है, बेसिकली उसका ऑयल के ऊपर इम्पैक्ट जो है वो इतना ज़्यादा नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि उसकी जो प्रोडक्शन, उसकी जो प्रोडक्शन है वो ना के बराबर है, और अगर हम कंजप्शन की बात करें तो वो दूसरे देशों से इंपोर्ट कर रहा है, राइट। तो दूसरे देशों में ऐसा कुछ अभी अनसर्टिन नहीं, अनसर्टिनिटी नहीं है, केवल उसी देश में है। तो मोटे तौर पे मैं ये कहना चाहूँगा कि एज ऑफ नाउ कि, अ, जितने भी प्रोडक्ट हम लोग, अ, इसराइल से जो इंपोर्ट कर रहे हैं, केवल उन्हीं प्रोडक्ट्स में जो है इम्पैक्ट देखने को मिलेगा, अदरवाइज़ बाकी के जगह पे इतना ज़्यादा इम्पैक्ट देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन मैं अगर अब, अ, ओवरऑल बात करूँ, अगर हालात बहुत ही ज़्यादा बिगड़ गए रातों रात, फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे सोए हुए हैं और वहाँ पे पता लगा कि कुछ और ही, अ, जो है लेवल पे जा चुका है वॉर, अगर दूसरी कंट्रीज़ उसमें कूद पड़ी, राइट, ईरान कूद पड़ा या कोई और देश कूद पड़ा, तो उस टाइम पे हो सकता है कि माहौल बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाए और फिर हमें हमारे इंडियन मार्केट में हो सकता है इम्पैक्ट ज़्यादा देखने को मिले और दूसरी मार्केट्स में भी, यूएस, रूस या चाइना की मार्केट में और इंडिया की मार्केट में ज़्यादा देखने को मिले। सो पॉइंट इज़ कि देखिए इम्पैक्ट तो पड़ता ही है, ऐसा नहीं है, हो सकता है वो टेन परसेंट हो, ट्वेंटी हो या थर्टी परसेंट हो, but still we should keep our self on alarm कि हमें जो है अपनी पोजीशंस कैसे संभालनी है, कैसे, अ, ऐसे स्थिति में हमें किन स्टॉक्स में लगाना चाहिए पैसा, किन स्टॉक्स में नहीं लगाना चाहिए, वो बहुत ज़्यादा कंसर्निंग है। इसके अलावा कुछ कमोडिटीज़ ऐसी हैं जिनमें ऐसी सिचुएशन में पैसा लगाने से पैसा बनता भी है। If I talk about gold और silver, specially gold if I talk about, तो गोल्ड में भी काफ़ी अच्छा उछाल देखने को मिला था पर्टिकुलर डे, करीबन डेढ़ परसेंट के आसपास। सो द पॉइंट इज़, ऐसे टाइम पे सोना भी एक बेस्ट जो है, आई वुड से इन्वेस्टमेंट्स का ज़रिया है, जहाँ पे कि, uh, पैसा कमाने का अपॉर्चुनिटी होता है। So, uh, overall the picture is कि इसराइल में जो वॉर छिड़ा है, हो सकता है इम्पैक्ट कम आए, लेकिन फिर भी प्रिकॉशनली हमें अपनी पोजीशंस को सेफ गार्ड करना चाहिए, इसमें कोई डाउट नहीं है। कहीं पे भी मार्केट किसी भी तरह का मोमेंटम ले सकता है, बिकॉज ऐसे टाइम पीरियड में बेसिकली न्यूज़ बेस सब कुछ चलने लग जाता है, और वो न्यूज़ बेस जो है ना वो एकदम से ज़बरदस्त तरीके से पैटर्न ख़राब कर सकता है किसी भी टाइम पे, किसी भी टाइम पीरियड पे। और नो डाउट इंडिया का मार्केट स्ट्रॉन्ग है, पॉलिटिकली स्ट्रॉन्ग है, if I talk about economically strong है, फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग है, राइट, और डिमांड एंड सप्लाई भी बहुत ही, मतलब कहीं पे भी कुछ भी नेगेटिविटी नहीं है। But the thing is still कि जो भी हमारे आसपास चल रहा होता है कहीं ना कहीं इम्पैक्ट हमारे घर पे भी उसमें देखने को मिलता है, ऐसा जनरली होता है। अगर कई बार हम लोग देख रहे होते हैं कि एक बड़े ग्रुप के अंदर मान लीजिए झगड़ा हो गया और हम ही उस मार्केट में अगर हैं, हालांकि उस ग्रुप का हमारे साथ कोई लेना देना नहीं है, लेकिन कई बार कैजुअलिटीज़ हो जाती हैं। तो उसी के, अ, इसी एग्जांपल के बेसिस पे मैं सिंपली ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपके, अ, पोजीशंस जो हैं वो अगर आप, अ, बहुत ज़्यादा हैवी लेके चल रहे हैं तो आपको प्रिकॉशन रखनी चाहिए कि पोजीशंस कम लेके चले, कैरी फॉरवर्ड करें, अवॉइड करें और अपनी पोजीशंस को मैक्स टू मैक्स हेजिंग करके जाएं, उसको आप कवर अप करके जाएं, ठीक है। आप न्यूट्रल होके जाएंगे तो बहुत ही अच्छा है। और अगर लंबे समय के लिए इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं तो ऐसे टाइम पीरियड में थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट्स को धीरे-धीरे चलाइए, थोड़ा कम कर दीजिए इन्वेस्टमेंट्स को, धीरे-धीरे करिए। But so the point is कि कोई भी इस तरह का जब तक ये थोड़ा सा जो है, आ, आ, इसमें आ, अगर ये थोड़ा सा ठंडा नहीं होता है तो कुछ भी इम्पैक्ट आगे नेक्स्ट वीक में देखने को मिल सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। So overall, I pray to God also कि ये सब कुछ ठीक हो जाए और ये सब कुछ यहीं पे थम जाए, बहुत अच्छा होगा, और, uh, ताकि लोगों की जान बच जाए। और, uh, so overall I pray for them definitely. Thank you so much. So, uh, keep watching your portfolios and, uh, keep alarm definitely, and, uh, do trade safeguardly. Thank you. Thank you very much.